नमबर वन बार्बल फ्रंट रेजेस इससे शोल्डर का फ्रंट डेल्टोई मसल टारगेट होता है इसमें आप एक मीडियम साइज के बार्बल को शोल्डर की चोड़ाई के बराबर पकड़ कर सिधे खड़े हो जाए अपने कोर को टाइट और बैक को सिधा रखते हुए बार सही फॉर्म के साथ इसके दस से बारा रेपिटिशन के तीन सेट करें नमबर टू डंबल लेटर रेजेस जो कि अमरे साइट डेल्टोई की एक्सरसाइज है इससे अमरी शोल्डर 3D बनने के साथ साथ बोड़ी को वाइडर लुक मिलता है इसे पफॉर्म करने के लिए दोन मोमेंटम को स्मूथ और कंट्रोल रखे इसके भी आप 3 से 8 और 10 से 12 रेपिटिशन करें नमबर 3 सीटे डंबल शोल्डर प्रेस बिना इस एक्सरसाइज के कोई भी शोल्डर वर्काउट रूटिन अधूर ये क्योंकि यह एक कंपाउंड एक्सरसाइज है जिससे शोल्डर क इसमें सबसे पहले आप एक बैक के सपोर्ट से बैंच पर बैट जाए फिर अपने ताकत के सबसे दोनों आतों में डंबल को शोल्डर के आइट पर पकड़ लें डंबल को तब तक ऊपर की और प्रेस करें जब तक कि आपका शोल्डर मसल अच्छे से स्क्वीज ना हो फिर नियंत रंग के साथ डंबल को शोल्डर के आइट तक नीचे लेकर आए पूरे मोमेंटम के दोरान अपने कोर को टाइट और बैक को सीधा रखके इसके चार से और आच से बारा रेपीटेशन करें नमबर 4 कैबल अपराइट रो अपराइट रो एक परफेक्ट एकसरसाइज है आपके ट्रैप्स और साइड डिल्टोई को एक साथ टार्गेट करने के लिए इसे आप इजी बार बल या फिर कैबल मशिन पर पफॉर्म कर सकते हैं तो सबसे पहले कैबल मशिन की और फेस करक के खड़े हो जाए मशिन के लोईस्ट पुली में इजी बार या फिस टेट बार हैंडल को एटेच करके ओरेट ग्रिप से हैंडल को पकड़ कर अपनी कूनी को कलाई से उचा रखते हुए हैंडल को अपने चेस्ट के लेवल तक उपर की और खीचे तो कूच सेकेंड फिर दिरे-दिरे उसे शुरुवाती पोजेशन में नीचे लाएं सही वेट के साथ 10 से 12 रिपिटेशन के 3 सेट करें नमबर 5 सिटेट कैबल रोफ फेस पूल रियल डल्टोई और अपर ट्रैप्स के लिए एक बैतरीन एक्ससाइज है जिसे काफी लोग मिस कर देते हैं इसे आप कैबल मशीन के सामने खड़े होकर या फिर बैट कर पफॉर्म कर सकते हैं तो सबसे पहले चेस्ट के लेवल पर कैबल मशीन में रोफ कैबल को अटेच करके मशीन के सामने बैट जाए अपने हाथों को सीधा रखते हुए रोफ कैबल को अपने फेस के और खीचे अपनी कोनी को उपर रखके रियल डल्टोई मसल को स्क्वीज करे फिर देरे कैबल को शिरुवाती पोजेशन में आगे ल इसे आप डंबल या फिर बारबल से परफॉर्म कर सकते हैं, तो दोनों आतों में अपने ताकत के इसाब से डंबल को लेकर सिधे खड़े हो जाए, फिर अपने शोल्डर को सिधा जितना हो सके उतना कानों की और उपर उटाए, तो एक से दो सेकेंड होल्ड करे, ट्रैप्स म रेपिटेशन के तीन सेट करे, नमबर सेवन मशीन रिवस फ्लाए, जो की इस वर्काउट रूटिंग की फिनिशिंग एक्ससाइज है, जिससे हम फिर से रियल डेल्टोई मसल को टार्गेट करेगे, इससे अपकी शोल्डर को एक परफेक्ट 3D लुक मिलता है, इसमें मशी करे, फिर एंडल को शुरुवाती पोजेशन में लेकर आए और इसे रिपिट करे, लाइट वेट का यूज करते हुए इसके 3 सेट और 10 से 12 रिपिटेशन करे